प्ला करें लिएश्वर hotter तो अब करेंगे कि पेडू अर्थाें जो आपका पल्विक का हिससा हो तो यह क्यों होता है इसके क्या कारण है किन बेमारियों में गुस्तर στο की संस्या पैदा हो जाती है या क्या सामानी लेक्षन इसके होते हैं किन घरेलू उपायों से हम इने दूर कर सकते हैं और किस हिस्तिती में हमें तुरंत अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे लेकिन वीडियो को शुरू करने इस पहले बस मेरे इतनी प्रातना कि इस चानल पर नए हैं तो चानल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें तो दोस्तों बात करते हैं कि जो पेट का निशला हिस्सा होता है जिसे आप पेडू कहते हैं पालविक कहते हैं यह जो हिस्सा होता है यह पेट का सबसे निशला हिस्सा होता है इसमें आते, मुत्राशे, गरभाशे और अंडाशे जैसे अंग मौझूद होते हैं आम तोर पेडू होता है पेडू होता है इसमें दर्द का अर्थ होता है कि इन अंगों में किसी एक अंग में कोई दर्द हो रहा है जिसकी वजह से आपका जो पेडु है जो पैलमे की उसमें दर्द या पेन भैसूस हो रहा है इसके अलाबा इन अंगों के पास वाली जैसे हड़ियां है, मासपेश यां, तंत्रिकाय हैं जो रक्त वाली नसे हैं यह जोडों में भी इसतरे का दर्द होता है तब इस तरह की समस्या प toolbox कोई विशेश चिंता की बात नहीं है जैसे ही मासिक धरम खतम होता है वैसे ये दर्श खतम हो जाता है कितनी बार शुरू होने से 2-3 दिन पहले ये समस्या शुरू हो जाती है इसके अलावा कुछ विशेश परिस्थितन है जैसे appendix में, मुत्राशे के विकार जैसे की urine infection में इसके अलावा गुर्दे के संक्रमने या गुर्दे में पत्री जब होती है कितनी स्टोन जिसे आप कहते हैं तब भी महिलाओं या पुरिशों दोनों में इस तरह की दर्द की समस्या हो सकती है कभी-कभी ऐसा होता है कि दर्द कभी-कभी होता है और कभी-कभी कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि लगातार हो रहा है देखिए जब भी दर्द लगातार हो और खासकर 3-4 दिन से जादा हो गए तो तुर्ण अपने डॉक्टर से जरूर सलाह ले ले खासकर एक सब्ता यदि हो जाए और आपको बिल्कुल दर्द में आराम नहीं मिला तो डॉक्टर की सला तो तुरंत ही लेनी चाहिए इसके अलावा इसके जो दर्द का यदि कोई रीजन नहीं पता चल पा रहा है तो सबसे बेस तरीका होता है कि टेस्ट करवा लिया जाए कि ये दर्द किस वज़े से हो रहा है ये कौन सी ऐसी बिमारी है जिसकी वज़े से ये एक तरह सा आपका जो बॉड़ी है वो एक सिम्टम दे रही है पैल्बिक पेन के रूप में अब हम बात करेंगे कि लक्षन क्या होते हैं देखिए मासिक धर्म के समय में तो एंठन होती है दर्द होता है इसके अलावा कब्जू जैसी समस्या हो जाएगी पेट फूलेगा या पेट में गैस बनने लगेगी कुछ व्यक्तियों के मल में खून आने लगता है या सेक्स के दोरान जिन लोगों को दर्द की समस्या होती है उन लोगों को भी इस प्रकार के पेल्विक पेन की समस्या देखी गई है इसके अलावा पेट और जांग के बीच के भाग में दर्द होना पेडू में कुछ देर के लिए हलका दर्द होना सामान नहीं लेकिन अगर दर्द तेज हो रहा है और एक हपते से अधिक हो रहा है तो तुरन डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए इसके अलावा पिशाप से संबंदिती यदि कोई रोग है तो उसमें भी इस तरह की समस्या हो जाती है तब भी अपने डॉक्टर से तुरन संपर्क करना चाहिए अब देख जाती है इसके अलावा पेल्विक इंफ्लमेटरी डिसीज जो होती है इसमें पेडू में सूजन आ जाती है जो यौन संक्रमणों के कारण होती है तो महिलाओं का जो प्रजन संबंदी चेत्र वहां पे सूजन हो जाती है जिसकी वजह से भी इस तरह का दर्द जो है वो जैसे में गाठ वाली जगह होती है वहां पे दर्द होता है तो इसके लिए तुरन्त अपने डॉक्टर से आपको इसका समाधान लेना चाहिए इसके अलावा जिन लोगों के गर्भाशे में फब्रॉइड होते हैं तो जो फड्रॉइड होते हैं यह गर्भाशे की दिवार पैदा करने और उम्र बढ़ने के कारण पेड़ों की जो माश पेशा है वो कम हो जाती जिससे मुत्राश है गरभाश है और मलाश है योनी की तरफ जुग जाता और अपनी जगसे हिल जाते हैं और यह समस्य किसी भी महिलाओं को सकते लेकिन जिन महिलाओं की उमर बढ़ रही उनके साथ ऐसा जादा होता है तो इसलिए इस अवस्था में अपनी डॉक्टर से सला खासका जो आपकी गायनकोलोजिस ने उनसे सला ज़रूर लेनी चाहिए इसके अलावा पुरुषों में भी इस तरह की समस्या देखी गए खासका पुरुष निस्बंदी के बाद या बैक पेड़ू में दर्थ हो जाता है अब देखे ये जो समस्या है में महिलाओं को भी परिशान करती है पुरुषों को भी परिशान करती है लेकिन कुछ ऐसे सिम्टम होते हैं जो दोनों में हो सकते हैं जैसे कि हारनिया हो जाना अपेंडेसाइटिस हो जाना इसके अलावा आपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और यदि ये दर्द जादा बना है तो तुरंत इसके टेस्ट भी जरूर करने चाहिए ताकि ये पता चल सके किसके पीछे का रीजन क्या है अब देखे अगर नॉर्मल बात की चाहिए कि हलका फुलका कभी हो गया आपको इस तरह का द पीते उनको गुर्दे की पत्री की वज़े से अगर दर्द है तो उसमें आराम मलता है इसके अलावा जिन महिलाओं को पीरेट से पहले इस तरह की समस्या होती है उनको घबराना नहीं चाहिए ये दो-तीन दिन में खताम हो जाता है इसके अलावा इसके इलाज की बात की ज जब भी कोई समस्या होती है तब भी इस तरह की समस्या होती है खासकर एविलेशन जो आपका अंड़ा जो बनता है हर महिने वो मासिक धरम को नियंतित करने वाले हार्मोन में बदलाओं के दौरान भी इस तरह की प्रक्रिया होती है तो कितनी बार डॉक्टर इसमें गर्व निरोदग गोलिया या हर्मोन समंदित गोलिया देते हैं जिससे के पेड़ू के दर्द में आपको राहत मिलती है तो ये कुछ ऐसी चीजे हैं जो आपको आराम दे सकती हैं पेड़ू के दर्द में इसके अरावा कुछ exercise जरूर करते रहना चाहिए खासकर जो लोग व्यायाम करते हैं और जिनके पेड़े अक्सर गैस बनती रहती हैं उनको भी ऐसी समस्या होती है तो व्यायाम करें हलका कहना रात में खाहें और खासकर पानीस जादा से जा़ा पिए तो पेड़ू के दर्द में काफी आराम मिलता है लेकिन ज़र्ध लगादार होosse रहा रुक नीर में तो फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमाश्यकार